नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क और आप सभी का स्वागत है। कांग्रेस ने अपने पार्टी संगठन में नई जान फूंकने और राहुल गांधी को प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में पेश करने के इरादे से Bharat Jodo Yatra निकाली, लेकिन दोनों ही उद्देश्यों को हासिल करने में वह विफल रही। प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवारी को राहुल गांधी ने विदेशों में विवादित बयान देकर खुद नुकसान पहुंचाया, तो कांग्रेस का बचा खुचा आधार खत्म करने में खुद कांग्रेसी जी तोड़ प्रयास कर रहे हैं। आज़ादी की लड़ाई का नेतृत्व करने वाली पार्टी आज़ादी के अमृत काल में कितनी विभाजित हो गई है, यह कांग्रेस की राज्य इकाइयों के अंदरूनी संघर्ष को देखते हुए समझा जा सकता है। यही नहीं, अपने गठबंधन साथियों को भी एकजुट रखने में कांग्रेस सफल नहीं हो पा रही है, जिससे प्रश्न उठता है कि क्या इसी तरह से देश की सबसे पुरानी पार्टी बीजेपी और मोदी सरकार को चुनौती दे पाएगी। कर्नाटक में इस समय विधानसभा चुनाव की प्रक्रिया चल रही है और इसी साल के अंत में राजस्थान और छत्तीसगढ़ में विधानसभा के चुनाव होने हैं, लेकिन इन तीनों ही राज्यों में पार्टी के नेता ही उसकी चुनावी संभावनाओं को नुकसान पहुंचाने में जुटे हैं। बात राजस्थान की करें तो वहां पूर्व उप मुख्यमंत्री और लंबे समय से मुख्यमंत्री पद की चाहत मन में लेकर घूम रहे सचिन पायलट अब आर पार के मूड में आ गए हैं। हाल ही में उन्होंने पेपर लीक मामले और पुलवामा शहीदों की विधवाओं के धरने प्रदर्शन के मुद्दे पर अशोक गहलोत की सरकार को घेरा था। अब सचिन पायलट ने राज्य विधानसभा चुनाव से पहले गहलोत सरकार के खिलाफ नया मोर्चा खोलते हुए ऐलान किया है कि वह राज्य की पूर्ववर्ती बीजेपी सरकार में कथित तौर पर हुए भ्रष्टाचार पर कार्रवाई की मांग को लेकर 11 अप्रैल को जयपुर में शहीद स्मारक पर एक दिन का अनशन करेंगे। उनका आरोप है कि उन्होंने भ्रष्टाचार मामलों की जांच के लिए मुख्यमंत्री को जो पत्र लिखे थे उस पर कार्रवाई नहीं हुई। इस धरने पर मुख्यमंत्री ने फिलहाल तो कुछ नहीं कहा है, लेकिन एक समय सचिन पायलट को निकम्मा बता चुके अशोक गहलोत तगड़ा पलटवार करने की तैयारी में हैं और इस काम में उन्हें पार्टी का समर्थन भी मिल रहा है। सचिन पायलट के मुख्यमंत्री पर आरोपों से जिस तरह कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं ने किनारा किया है, वह दर्शा रहा है कि गहलोत वाकई राजनीति के जादूगर हैं। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता पवन खेड़ा ने कहा है कि यह कहना ठीक नहीं है कि राजस्थान की पूर्ववर्ती भारतीय जनता पार्टी सरकार से जुड़े घोटालों की जांच नहीं हो रही है। वहीं राजस्थान के कांग्रेस प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा ने कहा है कि सचिन पायलट का इस तरीके से संवाददाता सम्मेलन करना उचित नहीं है और उन्हें पहले उनके समक्ष इस मुद्दे को उठाना चाहिए था। इसके अलावा सचिन पायलट के हमले के बाद कांग्रेस ने गहलोत का समर्थन करते हुए कहा है कि राज्य सरकार शासन के मामले में प्रदेश को नेतृत्व की स्थिति में लाई है और वह अपनी उपलब्धियों के बल पर जनता से दोबारा जनादेश मांगेगी और साथ ही संगठन सामूहिक रूप से इसके लिए प्रयास करेगा। हम आपको यह भी बता दें कि इसी प्रकार के हालात छत्तीसगढ़ में भी देखने को मिल रहे हैं। मुख्यमंत्री bhupesh baghel के प्रतिद्वंद्वी और राज्य सरकार में कैबिनेट मंत्री ts singh deo ने आरोप लगाया है कि उन्हें अलग थलग किया जा रहा है। हालांकि अभी पिछले सप्ताह ही उनकी दिल्ली में पार्टी आलाकमान से मुलाकात हुई है और उन्हें bhupesh baghel के नेतृत्व में काम करते रहने के लिए मनाया गया है, लेकिन देखना होगा कि वह कब तक चुप रहते हैं। हम आपको याद दिला दें कि छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री bhupesh baghel और मंत्री ts singh deo पूर्व में अपने समर्थक विधायकों की दिल्ली में आलाकमान के समक्ष परेड करवाकर अपना शक्ति प्रदर्शन कर चुके हैं।
जहां तक चुनावी राज्य कर्नाटक की बात है तो वहां कांग्रेस की ओर से मुख्यमंत्री पद पाने के लिए पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धारमैया और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष dk Shivakumar के बीच जंग चल रही है। सिद्धारमैया इस चुनाव को अपना आखिरी चुनाव बताते हुए मुख्यमंत्री पद पाने के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं, तो वहीं dk Shivakumar के बारे में बताया जा रहा है कि उन्होंने दिल्ली में लॉबिंग करने वाले लोगों को अपने लिए काम पर लगा दिया है और मीडिया के एक वर्ग को भी अपने साथ मिला लिया है। हाल ही में सिद्धारमैया ने कहा भी था कि यदि कांग्रेस चुनाव जीती तो कर्नाटक का मुख्यमंत्री उन्हें ही बनाएगी। इस बयान पर विवाद हुआ तो सिद्धारमैया ने कह दिया कि उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया, लेकिन इस बयान से वह सच सामने आ ही गया जिसको दबाने का कांग्रेस भरसक प्रयास कर रही थी। सिद्धारमैया के बयान से खिन्नाए dk Shivakumar ने अब नया पैंतरा चलते हुए कह दिया है कि अगर विधानसभा चुनाव के बाद पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे कर्नाटक के मुख्यमंत्री बनते हैं तो वह उनके अधीन काम करने के लिए तैयार हैं। यह कहकर उन्होंने एक तरह से दर्शा दिया है कि सिद्धारमैया का नेतृत्व उन्हें स्वीकार नहीं है। कांग्रेस के राज्य इकाइयों में ऐसा ही घमासान पंजाब में भी देखने को मिला था, जब चुनावी वर्ष में मुख्यमंत्री कैप्टन amarinder singh और पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष navjot singh sidhu आपस में भिड़ गए थे। नतीजा यह हुआ कि दोनों ही नेता अपना चुनाव तो हारे ही, साथ ही कांग्रेस का भी पूरी तरह सफाया करा दिया। ऐसे ही हालात मध्य प्रदेश में भी देखने को मिले थे, जब मुख्यमंत्री पद की लड़ाई में कमलनाथ से हारे ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपने समर्थक विधायकों के साथ बीजेपी का दामन थामकर कमलनाथ के नेतृत्व वाली कांग्रेस सरकार को गिरा दिया था। कुछ इसी प्रकार के हालात महाराष्ट्र में भी देखने को मिल रहे हैं, जहां पूर्व कैबिनेट मंत्री बाला साहेब थोराट ने पार्टी आलाकमान को पत्र लिखकर महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नाना पटोले की शिकायत की है और उनके नेतृत्व में काम करने से इनकार कर दिया है। ठीक ऐसे ही हालात केरल में विधानसभा चुनाव के समय देखने को मिले थे, जब मुख्यमंत्री पद की लड़ाई में कांग्रेस नेता आपस में ही ऐसे भिड़े थे कि कांग्रेस सत्ता में अपनी बारी होने के बावजूद सत्ता से दूर हो गई। हम आपको बता दें कि केरल में काफी समय से एक बार वामदलों के नेतृत्व वाली और अगली बार कांग्रेस के नेतृत्व वाली सरकार आती रही थी, लेकिन केरल कांग्रेस में मचे घमासान के चलते वामदलों ने सत्ता में वापसी कर इतिहास रच दिया था। उत्तराखंड में भी विधानसभा चुनाव के समय कांग्रेस की भीतरी लड़ाई पार्टी को सत्ता से दूर ले गई, वरना इस पहाड़ी राज्य में भी जनता बीजेपी और कांग्रेस को बारी-बारी से सत्ता सौंपती रही है। दिल्ली में भी मुख्यमंत्री शीला दीक्षित और उनके प्रतिद्वंदी रहे तत्कालीन प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जयप्रकाश अग्रवाल की आपसी लड़ाई से कांग्रेस को काफी नुकसान पहुंचा। कांग्रेस के सामने राज्यों में यह जो समस्याएं हैं यह आज की नहीं है, काफ़ी समय से चल रही हैं, लेकिन पार्टी इन समस्याओं का हल नहीं निकाल पा रही है। नेतृत्व में शिथिलता के चलते राज्यों में कांग्रेस की इकाइयों का संकट बढ़ता जा रहा है। जिन नेताओं का कुछ आधार है और जिन्हें यह लग रहा है कि अब कांग्रेस में आधार को देखकर आगे नहीं बढ़ाया जाता है, वह अपने लिए कोई दूसरा दरवाजा तलाश रहे हैं। कांग्रेस ने यदि जनाधार वाले नेताओं की कदर की होती तो himanta biswa sarma उसके साथ होते और असम कांग्रेस के हाथ से गया नहीं होता। कांग्रेस यदि जनाधार वाले नेताओं की कदर करती तो n biren singh और manik saha जैसे नेता उसका साथ छोड़कर गए नहीं होते और आज मणिपुर और त्रिपुरा में अलग स्थिति भी हो सकती थी।
इसके अलावा नेतृत्व जब कमजोर होता है तभी इस तरह की खबरें आती हैं कि गोवा के अधिकांश कांग्रेस विधायक बीजेपी में चले गए हैं या मेघालय में कांग्रेस के सारे विधायक किसी और पार्टी में चले गए हैं। ऐसी घटनाओं पर कांग्रेस सख्त रुख नहीं दिखा पाती है, जिससे अन्य राज्यों में भी ऐसे घटनाक्रमों की पुनरावृत्ति होती रहती है। बहरहाल कांग्रेस का जिस तेजी से पतन हो रहा है वह भारतीय लोकतंत्र के लिए सही नहीं है, क्योंकि कोई नहीं चाहेगा कि देश की सबसे पुरानी पार्टी खत्म हो जाए। लेकिन यह बात भी सही है कि कांग्रेस को बचाने का काम उसके नेताओं को खुद ही करना है। दूसरा, गठबंधन की राजनीति को नए सिरे से आगे बढ़ाने की कोशिश में जुटे वर्तमान कांग्रेसी नेतृत्व को अकड़ छोड़ते हुए पुराने नेताओं का मार्गदर्शन लेना चाहिए। यह खुद को सर्वश्रेष्ठ मानकर चलने का ही नतीजा है कि एक और खरगे 19 दलों के नेताओं के साथ संवाददाता सम्मेलन करके मोदी सरकार को घेरते हैं और दूसरे ही दिन उन 19 में से अधिकांश नेताओं के सुर बदलने लग जाते हैं।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।